Hello friends, welcome to mom's khana khazana. आज हम बनाएंगे ताजे फ्रेश नारियल से लड्डू, जो कि फटाफट 15 मिनट में बनकर तैयार हो जाएंगे और वो बनेंगे बिल्कुल रसीले, जिसे आप भोग प्रसाद के लिए भी फटाफट बनाकर तैयार कर सकते हैं और भगवान जी को भोग लगा सकते हैं। तो चलिए फिर देखते हैं इस फटाफट से बनने वाले लड्डू को कैसे बनाया जाता है।
इसके लिए मैंने लिया है ये एक फ्रेश नारियल, जिसे मैंने तोड़कर निकाल लिया है। अब चूंकि इसकी स्किन जो पीछे की होती है थोड़ी सी हार्ड होती है, तो ये लड्डू में खाने में अच्छी नहीं लगेगी, तो इसको हम ऐसे चाकू की सहायता से इसे पतला पतला निकाल देंगे। सारे नारियल का छिलका मैंने इस तरह से बिल्कुल हटा दिया है। अब हम इस नारियल के जो है छोटे छोटे पीस कर देंगे ताकि इसे हमें पीसने में जो बहुत आराम हो जाए। अब हम मिक्सी का एक ऐसा जार लेंगे और इसमें सारे पीस डाल देंगे और इसे हम बारीक पीस लेंगे। नारियल को मैंने अच्छे से पीस लिया है, आप देखेंगे मतलब ये बहुत बारीक भी नहीं होता है और इसमें ये मोटा भी नहीं रहता। इस तरह से जैसे ग्रेट किया होता है, आप चाहें पीसने की जगह इसे ग्रेट भी कर सकते हैं, पर मिक्सी में सब पीसो तो थोड़ा जल्दी हो जाता है। अब मैंने ली है एक ये कढ़ाई, जिस भी पैन में आपको पकाना हो वो पैन आप ले लें और इस नारियल को हम नापेंगे, क्योंकि हम नापेंगे तभी उसी के नाप से हम इसमें चीनी भी डालेंगे। तो ये मेरा एक कप, मतलब ये जो नॉर्मल कप होता है जो मैं हमेशा दिखाती हूँ, और एक कप और ये एक नारियल से हमें 2 कप मतलब इसका चूरा तैयार हुआ है, ये 2 कप। अब 2 कप हमारा ये नारियल चूरा हुआ है, तो उसी कप से हम डालेंगे 1 कप गुड़। ये मेरे पास गुड़ का चूरा है और अगर आपके पास गुड़ है तो उसे आप ग्रेट कर कर डाल लें। ये भी हम इसी में डाल देंगे। अब इसे हम बहुत अच्छे से इसमें मिला लेंगे, क्योंकि नारियल में जो है वो कच्चा नारियल है तो इसमें पानी होता है, तो ये यहीं पर थोड़ा सा मेल्ट हो जाएगा। इसके बाद हम इसे गैस पर चढ़ाएंगे। देखेंगे कि गुड़ पाउडर जो है बिल्कुल अच्छे से मेल्ट हो गया है। अगर आप गुड़ डालें या तो ग्रेट कर लें या चाकू से बारीक बारीक काट लें तो वो भी आराम से मेल्ट हो जाता है, क्योंकि नारियल में जो है वो अपना पानी होता है, उससे वो मेल्ट हो जाता है। तो ये मेल्ट हो गया। चलिए अब इसे हम पकाते हैं। अब मीडियम आंच पर इसे हम लगातार चलाते हुए भून लेंगे, जब तक ना ये थोड़ा सा ऐसे इकट्ठा होने लगे या फिर जिससे इसका लड्डू जैसा बनने लग जाए। लगभग 3 से 4 मिनट हमें लग जाएंगे इसे पकाने में, क्योंकि हमें इसे मीडियम आंच पे पकाना है। अगर तेज आंच पे पकाएंगे तो ये थोड़ा सा नीचे लग भी सकता है, तो एकदम मीडियम आंच पर इसे पकाएं लगातार चलाते हुए।
लगभग 3 से 4 मिनट हो गए मुझे इसे मीडियम आंच में भूनते हुए। और इसकी ये पहचान है कि अगर आप इस तरह से दबा कर देखेंगे तो आप देखेंगे इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। तो ये हमारा भून कर तैयार हो गया है। अब इसमें हम लास्ट में डाल देंगे 2 फ्रेश कुटी हुई इलायची, थोड़े से बारीक चॉप्ड बादाम या काजू भी आप डाल सकते हैं, और बहुत अच्छे से इसे हम मिक्स कर देंगे। और अब गैस हम बंद कर देंगे और इसे बिल्कुल ठंडा होने देंगे। बिल्कुल ठंडा भी नहीं, जैसा कि हम हाथ से लड्डू बना सकें। जैसे कि नॉर्मल हम लड्डू बनाते हैं तो हल्का सा गर्म रहता है तभी हम लड्डू बांधते हैं। तो इसे भी उसी तरह हल्का सा ठंडा होने देंगे और हल्का सा इसे हम गर्म रहने देंगे। मिक्स हमारा ठंडा हो गया है और आप देखेंगे जैसे जैसे ये ठंडा होता जाएगा ये अपने आप ऐसे इकट्ठा जैसा होने लगता है। अब लड्डू बनाने के लिए हम हाथों को अपने थोड़ा सा ग्रीस कर लेंगे और अपने मनपसंद साइज के हम इसके लड्डू तैयार कर लेंगे। बहुत ही आराम से ये लड्डू बनकर तैयार हो जाते हैं। आप देखेंगे तुरंत ही एकदम गोल हो जाता है। अपने मनपसंद साइज के छोटे बड़े लड्डू आप तैयार कर सकते हैं। एक नारियल से ये हमारे 12 लड्डू बनकर तैयार हुए। मैंने थोड़े से मीडियम साइज के लड्डू बनाए हैं क्योंकि इसे खाने में थोड़ा आराम होता है। अगर आप बड़े साइज के बनाते हैं तो आपके 10 लड्डू बनकर तैयार हो जाते हैं। बहुत सुंदर से दिखने के लिए इसे गार्निश कर दें इस तरह एक एक काजू लगाकर। अगर मैं आपको इसे बिल्कुल पास से तोड़ कर भी दिखाऊं तो ये अपने आप में बहुत बहुत टेस्टी होते हैं।
और जब भी आप इसे खाएंगे ये आपको उतने ही स्वादिष्ट और जूसी लगेंगे। एक बार आप इसे ज़रूर बनाकर ट्राई करें। एक तो ये फटाफट बनकर तैयार हो जाते हैं, ना इसमें हमें टाइम ज़्यादा लगता है, ना भूनना है, ना मावा चाहिए है, ना चाशनी चाहिए है और ना ही चीनी इसमें हमें डालनी है। इसे भोग प्रसाद के लिए आप ज़रूर ट्राई करें और ये आपको भी बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे।
वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करें। एक बार फिर मिलेंगे और एक नए वीडियो के साथ। तब तक take care and bye bye.